Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं बताने जा रही हूँ कि HackerRank ने अभी एक न्यू फीचर बताया है certification का। जैसे कि पहले HackerRank पर नहीं आता था, पहले ओनली कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग के लिए इसमें अलग अलग स्किल्स पे अलग अलग क्वेश्चंस दिए जाते थे। ओके, तो उसको कंप्लीट करके हम बैच को गेन कर सकते थे। जैसे कि मेरे को काफ़ी सारे बैचेस मिले हुए हैं अभी, जिसमें से कुछ कुछ मैंने ब्रॉन्ज लेवल तक ले लिए हैं, कुछ सिल्वर लेवल तक भी ले लिए हैं। तो जैसे कि मेरा ये वाला गोल्ड पे भी पहुंच गया, ये सिल्वर पे और ये काफ़ी सारे भी ब्रॉन्ज पे चल रहे हैं। तो ठीक है, अभी देख लेते हैं कि हम कैसे कैसे सर्टिफिकेशंस को कर सकते हैं HackerRank में। ठीक है, तो अभी HackerRank ने ओनली सिक्स certification को लॉन्च किया है। एक तो प्रॉब्लम सॉल्विंग पे है, रिएक्ट है, जावा स्क्रिप्ट, पाइथन, जावा और प्रोग्राम सॉल्विंग का इंटरमीडिएट भी है। ठीक है, तो अब इन certification को करते कैसे हैं वो देखते हैं। तो इसमें क्या होगा, कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन है उनको एक स्पेसिफिक टाइम में करना है। तो जैसे कि प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर वन आवर थर्टी मिनट्स के अंदर दो कुछ क्वेश्चंस आएंगे, तो उसको कंप्लीट करना है। और जो क्वेश्चन होंगे वो फर्स्ट सिंगल अटेम्प्ट क्वेश्चंस होंगे ओनली, और इतने पर्टिकुलर हार्ट्स में करना है। अब इसके लिए हम इनरोल कैसे कर सकते हैं तो वो देख लेते हैं। तो इसके लिए इनरोल करने के लिए सबसे पहले take the HackerRank skill test पर जाएंगे और यहाँ पे उन्होंने बताया है कि ये टेस्ट है एल्गोरिथम और डेटा स्ट्रक्चर के बेसिस पे जो भी टॉपिक कवर करेंगे ना वो यहाँ पे मेंशन कर देंगे। Then ये टाइम भी है, नाइन्टी मिनट्स का ही टेस्ट है। अब इसके लिए इनरोल कैसे करना है, यहाँ पे जो भी डिटेल्स है वो फिल कर देना सारी, और यहाँ पे भी कुछ भी डाल देना कि हेडलाइन में जैसे कि स्टूडेंट डाल दिया यहाँ पे मैंने एज एग्जाम्पल, और यहाँ पे ग्रेजुएशन ईयर वगैरह अपलोड कर देना, और लिंक्डइन अकाउंट वगैरह अगर है आप लोग का तो मेंशन कर देना, अगर नहीं है तो then इतना भी चलेगा। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे प्रोसीड करते हैं। अब ऐसे ही प्रोसीड करोगे, यहाँ पे टेक टेक टेस्ट कर दोगे तो आप जब टेस्ट कंप्लीट कर लोगे उसके बाद आप लोग को टाइमिंग भी स्टार्ट हो जाएगा काउंट होना, और certification भी जैसे ही टेस्ट कंप्लीट होगा वैसे ही मिल जाएगा। ठीक है, तो अभी HackerRank ने छह ही certification को लॉन्च किया है, जैसे जैसे आगे और भी certification को लॉन्च कर देगा तो इसका जो certification आएगा ना वो आपके एक ड्रीम जॉब अचीव करने के लिए बहुत यूजफुल होगा। ठीक है, और इसके कारण से आपकी प्रैक्टिकल भी नॉलेज बहुत इंक्रीज होगी, और जितने भी कंपनीज होती है मोस्टली थ्योरी से ज़्यादा उनको वो नहीं होता, मतलब प्रैक्टिकली से ही, क्योंकि प्रैक्टिकली प्रोजेक्ट्स में काफ़ी काम आता है। ओके, तो अब जिस जिसका अकाउंट नहीं होता है तो अकाउंट हम कैसे बनाते हैं HackerRank में, एक बार वो देख लेते हैं। तो मेरा तो ऑलरेडी अकाउंट है इसलिए मैं एक बार लॉग आउट करके बता रही हूँ। तो जब अकाउंट नहीं है तो एक बार साइन अप पे जाओगे आप लोग, और जो भी email, first name, last name, email ID और जो पासवर्ड होगा उसके थ्रू कर लोगे। ओके, और इसका certification आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू होने वाला है, और क्योंकि लॉकडाउन के चक्कर में काफ़ी सारी जॉब्स जा रही हैं और जॉब्स में बहुत प्रॉब्लम आ रही है, तो इसका certification को अगर कहीं भी अपलोड भी करते हैं तो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ठीक है, अगर आप लोग ये आपको certification अच्छा लगा हो, आपके फ्रेंड लोग को नहीं पता हो तो आप इस, इसके बारे में अपने फ्रेंड लोग को बताएं और इसे जल्दी से जल्दी करें और जितने भी certification उसे करने की कोशिश करें। ठीक है, अगर आप लोग को मैं, आप लोग ने मेरा चैनल अभी तक लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं करा है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे करना ना भूलें। Thank you guys.